अबर दोस्तो एकजामित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है आशा करता हूँ आप सबी अच्छे होंगे दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रास्तान विद्यूर विबाग बरती 2021 की ओफिशल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है टोटल पोस्ट दोस् माह 18-42 वर्स तक है तो इसमें अगर किसी के ओवरेज हो रही है तो वो भी बैठती इसके लिए अपलाई कर सकता है इसके लिए क्वालिफिकेशन भी 12 वेसेज पे भी है ग्रेजवेशन के लिए भी है तो अलग अलग पोस्ट है अब इन 1295 पोस्ट को डिवाइड करके दोस्तो रास्तान विद्यूत विबाग भरती 2021 में जो इलिजबिलिट क्राइटेरिय क्या रहेगा एप्लिकेशन फीज क्या रहेगी आप कब से कब तक एप्लिकेशन फॉर्म में एप्लाई कर सकते हैं सबी डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे तो वी डिटेशन जारी किया गया है इस में पांच कंपनिया सम्मिलित की जाती है जो यह पांच कंपनिया है वह यह आप जैसा किllan यहां पे देख सकते हैं अं पांच कंपनियों में दोस्तो यह 1295 पद्दों के लिए बरती निकाली गई है पहली है रहस्तन राज्य विदूत प्रसारण निगम लिमिटेड दूसरी है आर वी यू एनल जे वी वी एनल ए वी एनल और जे डी वी एनल तो आपके अगर बिजली का बिल आता हुआ तो उसके ओपर ये कंपनियों के नाम लिखे निकाली गई है 1295 पोस्ट में तो ये 1295 पोस्ट है दोस्तो वो असिस्टेंट परसनल ओपीसर की है जूनियर लिगल ओपीसर की है जूनियर अकाउंटेंट की है स्टेनोगरापर की है जूनियर असिस्टेंट या कमर्शिल असिस्टेंट सेकंड के लिए इनके लिए हल तो यहां पी आप यह देख सकते हैं तो इनमें तो टोटल वेकेंसी जए है अलग अलग जो परसेनल ब् flowers के लिए है टो इन में तीन आड़ तेन पांच एक टो एक टोटल नो पॉस्ट है इनके लिए यह तो स्ट्वश्ट यह उनी सिर्ट के लिए के लिए वह स्ट इसनर के लिए यह सेंड वह स्वाइज को अबतकिन ऐसे उने के लिए के लिए हम उन्यीए बाद करें में खेल kanalी है उनके लिए पन के लिए है, तो ये Total है 12 पोस्ट है है, इनको divide करके यहाँ पे इनको divide करके category वाइस, divide कर दिया गया, ये non-TSP के लिए है और ये इस वाले सेक्षर में यहाँ पर, तीएसप के लिए है, तीएसप के लिए के बिए एक पोस्ट है, तो ये होगी Personal Officer की और Junior Legal Officer की, अब next दोस्त इन 200C-Post को डिवाइड किया गया है आर वी पिन के लिए आर वी यू अनल के जे वी वी आनल के लिए एवी वी आनल के जी और जोद्पर विदूत विद्रणिकम लिमिटेड के लिए तो इनको केटिगर्यवाइज डिवाइड किया गया है यहां पे आप देख सकते हैं इसका अब जो next है दोस्तों वो बात करते हैं कि next कौन सी post है next है यहाँ पर stenographer की stenographer की दोस्तों total post है 35 यहाँ पर देख सकते हैं 35 है इनको सभी में divide करके category wise यहाँ पर रखा गया 35 को यहाँ पर देख सकते हैं इनसे belong करते हैं तो आप इनके लिए बढ़ सकते हैं non TSP की होगी stenographer में और यह है TSP की यहाँ पी यह TSP की आप देख सकते हैं TSP के लिए के लिए total तीन post है अब next है दोस्तों वो है junior assistant यह commercial assistant second एक ही बात है दोस्तों तो इसमें सबसे ज्यादा post निकाली गी है junior assistant की तो इसमें जो total post है वो है 768 post है total post है 768 तो यह आपके लिए है और उमिद करते हूं अगर आप उपर वाली जो post है उनमें भी अगर आप eligible है उन criteria का फिल करते हैं तो उनके लिए भी आप apply कर सकते हैं तो इनमें आप देख सकते हैं यहाँ पर category वाज सब का डिवाइडेशन किया गया है इसमें यह काफी सरी post निकाली गी है 768 है 760 post है और इसके लिए जो कालिपिकेशन है वो भी देखते हैं तो यह junior assistant की होगी वो non-tsp कीती और यह tsp की है तो tsp में अच्छी कासी post है tsp में 15 पोस्ट निक है जूनियर assistant के लिए 152 अगर आप टी एस बिलोंग करते हैं तो 152 पोस्ट है और category वाइज देखके आप इसके लिए apply कर सकते हैं अब इसमें दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि सेलरी क्या रहेगी तो इसमें assistant personal officer जो लेवल 11 का रहेगा तो उसमें रहेगा जो आपका training period रहेगा उसके बाद में और training period के दोरान रहेगा 23,700, नेक्स जूनियर accountant की है उसमें आपका 33,800 रहेगा 23,700 आपका training period रहेगा stenography रहेगी 33,800 जो जूनियर assistant जिसमें काफी सरी post है उसमें आपका 20,800 रहेगा पर मंत का after training और training में रहेगा आपका 14,600 रुपे, त दोस्तों बात करते हैं कि इसकी educational qualification क्या रहेगी, तो अगर आप परसनल, assistant personal officer के लिए apply करना चाहते हैं, तो इसमें आपके graduation degree होनी चाहिए, और लोग के साथ में आपके कानून, अगर आपने LLBA कर रही है, तो उसमें आप कर सकते हैं, और MBA भी होनी चाहिए, इसमें आपके और अगर कोई diploma है आपके पास में, जैसे labor law या labor welfare personal management का, human resource management का, तो वो भी इसके लिए जरूरी है, इसमें आपके graduation के साथ में MBA की डिगरी जरूरी है, ये तो होगी दोस्तों, assistant personal officer की, जो junior legal officer है, उनका दिया गए कि आपके, आप low graduate होना चाहिए, LLB किया हुआ होना चाहिए, लोग के साथ में, और जो third है junior accountant के लिए, उसमें आपके साथ में commerce के साथ में आपने graduation की वी होनी चाहिए, तो junior accountant के लिए आप eligible है, जो next है दोस्तों, next की बात करें तो ये है stenographer की, stenographer में आपके graduation की degree होनी चाहिए, graduation की degree और इसके साथ में आपके साथ में आपके पास कोई भी computer का diploma होना जरूरी है, diploma वो चाहिए RSCIT का अगर आपके पास है, तो आप इसके लिए eligible है, stenographer के लिए, ये होगी दोस्तों, stenographer की, अब जो next है, वो है junior assistant, commercial assistant की, तो इसमें आपके होना चीए 12th pass out, 12th pass out होना चीए, और 12th pass out के बाद में अगर आपने computer का diploma या कुछ भी computer का आपके पास है, जैसे RSCIT भी है, तो उसके लिए भी आप eligible, इसके लिए आप form fill up कर सकते हैं, तो ये, इनमें computer का दिया गया, तो ये तो eligibility criteria की बात होगी, अब जो दोस्तों next बात करते हैं, कि इसमें जो physical, age का criteria क्या रहेगा, age criteria रहेगा दोस्तों में, इसमें 18 से 40 वर्स तक रहेगा, age को आधार माना गया, एक एक 2022 को, तो एक 2022 तक, अगर आपने 18 साल से 40 year है, accountant के लिए 42 है, stenographer के लिए 43 है, और इसमें ये देर का रास्तान विदूद परशारण निकम में लिम्टेड में 43 साल तक भी आप apply कर सकते हैं, और इनके लावा अगर stenographer में आप ये चार अदर कंप्रियां में 42 वर्स किया गया, OBC के लिए है, non criminal के 3 सार का SCST के लिए 5 साल का यहां पर ये दिया गया, आप देख सकते हैं, तो ये reservation का भी state wise ये दिया गया, अब जो next है दोस्तों, वो बात करते हैं, इसमें कि अगर आपने sports में या लेर का तो उसमें भी आपको especially मार्क्स दिये जाएंगे, next है दोस्तों, बात करें से में कि आप कब से कब तक apply कर सकते हैं, तो इसके लिए application form डालने की data दोस्तों, वो 2 March से 22 March की बीच में इसमें apply कर सकते हैं, से 22 बीजन का इसमें टाइम रहेगा और इसमें यह लिंक दिया गया यहां पर इन लिंक पर आप ओं-लाइन एप्लिकेशन डाल जाकते उबीजी है उनके लिए EWS के लिए तो उनके लिए 16 सुरुपे हैं इंक्लोडिंग GST और इनके अलावा अगर जिनके डाहिलाग से कम जिनकी इनकम है तो उनके 14 सुरुपे यह काफी ज़्यादा इसकी एफलिकेशन फीस है तो यह बात होगी दोस्तों यहां पर फीस के बारे में अगर आप एपलाई करना चाते हैं तो आप एपलाई कर सकते हैं यह ओपिशल नोटिकेशन जारी किया गया तो इसकेन करकि इसमें अप्लोड करना तो बाकी इसमें यह डिटेल्स दी गई है और इसमें बात करें कि जो सेलिबस है वो एक्जाम पैटर्न क्या रहेगा तो इसमें असिस्टेंट परसनल ओपी सरकाईस जिसमें 60% वेटेश तो दोस्तों इसमें इनका कुदगा दिया गया ह 60% वेटेश है इनमें दिया गया से कौंस्टिटी this ऑप इंडिया दा इंडिस्टिल डिस्पूट- Lauश से रिलेटिड है वो दिया गया है और जो section B रहेगा जो पाट ये इसमें Section B में कंशेप्ट बनने स्टैडिक किया है तो इनसे रिलेटिड रहेगा इसमें पाट a और part b में तो part a 60% का है और 60% में section a section b divide किया गया अब जो next 40% weightage है वो 40% रहेगा इसमें personal assistant के लिए reasoning का रहेगा mathematics का gk hindi और english का तो यह से 60-40 का इसमें weightage दिया गया है जिनसे आपने study किया है उसका 60% रहेगा और 40% weightage रहेगा reasoning mathematics gkgs और hindi english का तो यह बात होगी इनकी और इनको detail में दियागा कि reasoning and mental ability mathematics में क्या क्या आएंगे यहां पर आप देख सकते इसका यह officially notification में है अब जो next है दोस्तों वो देखते है कि जो अन्य पोस्ट है उनके लिए junior legal officer के लिए 60-40 का weightage है junior legal officer के लिए भी जो आपने अगर low कर रहेगा तो 60% weightage उसका रहेगा जैसे low से related जो परसनल उसमें आएंगे और 40% में सेम परसनल जो परसनल उसके समानी है reasoning का mathematics का gkgs हिंदी और इंग्लिज का तो यह बात होगी दोस्तों अब junior accountant की है 60% weightage रहेगा आपने कॉमार से graduation कर रही है तो उसे related आपके 60% weightage रहेगा और 40% रहेगा reasoning mental ability mathematics gkgs हिंदी और इंग्लिज का तो यह हो गई दोस्तों यहां नीचे details में उताय गया अब जो stenographer है दोस्तों stenographer का देखते है स्टेनोग्रापर में दोस्तों यहां पर 40 और 60 का है जो उपर की 3 पोस्त थी उनमें 60 40 का था लेकिन अब इनमें 40% और 60% का तो दोस्तों 40% का weightage है वो है इसमें reasoning का mathematics का gkgs का है और Hindi और English का यह तो 40% आपका paper का रहेगा अब जो 60% weightage रहेगा दोस्तों वो रहेगा आपका typing का typing का stenographer के लिए रहेगा इसमें रहेगा आपके English के लिए 100 word per minute का रहेगा तो इसमें 100 marks रहेगे और इसमें आपके जो speed check की जाएगी कि आपकी accuracy कितनी है तो 10 minute का यह दिया जाएगा 60 minutes का time यह दिया जाएगा तो totally 100 marks का होगा Hindi और English दोनों का होगा Hindi में भी आपका check किया जाएगा speed और आपकी accuracy तो यह Hindi का 100 marks का होगा और जो English का रहेगा वह भी 100 marks का रहेगा तो ऐसे मिला के 200 marks के यह रहेंगे तो यह जो 60% weightage है यह stenographed में इसका दिया गया 60% weightage आपकी typing का दिया गया अब junior assistant का है सेम एसा ही यह junior assistant में 40% weightage है वह पेपर का है और जो 60% weightage है वह है दोस्तों आपके typing का सेम उन्हें की तरह दिया गया इसमें speed test आपका चेक किया जाएगा 10 minute का समय दिया जाएगा 25 marks के रहेंगे और efficiency test रहेगा आपका यह Hindi का है यह 10 minute का दिया जाएगा 25 marks के रहेंगे अब इसमें जो English का है उसमें भी आपका speed test चेक किया जाएगा जो 25 marks का है और efficiency test भी 25 marks का तो यह total आपका 100 marks का हो जाएगा तो यह है आपका जूनियर assistant का इसमें 40% weightage है वो आपका paper का रहेगा बाकि आपका 60% weightage है वो रहेगा आपके टाइपिंग का तो यह सारी details हो तो इस official notification में दी गई है आपको किसी भी तरह कोई issue आ रहा है या कोई भी आपका डाउट है तो आप हमें comment box में पूछ सकते हैं या last में यहाँ पे date दी गई है कि आप कब से कब तक apply कर सकते हैं कोई भी आपको अगर information order चाहिए तो यह help line number दिया गए इन पे आप call कर सकत है धन्यवाद जे हिन जे भारत